टेंगू चिकनगूनिया मलेरिया के बढ़ते केसों को देखते हुए साउथ दिली के निगम पारसत आम आदमी पार्टी दिनेश कुमार ने अपने वार्ड 89 एस में टेंगू चिकनगूनिया मलेरिया को फैलने से रोखने के लिए आज फागिंग अभियान चलाया जिसको ले टेंगू मलेरिया चिकनगूनिया के बढ़ते केसों को देखते हुए हम अपने वार्ड में फागिंग करवा रहे हैं घर घर जाकर और हमारे वार्ड में डेंगू के लगवक 6-7 केस मिले हैं हम लोगों का प्रियास से ही रहता है कि टेंगू मलेरिया चिकनगूनिया आदी स कोई भी ना मरे। पानी वगर आजो टाहर को जावरूर हो चाहे हैं, भी नीच भी चडियाां के लिए जैसे पानी रखते हैं, उसको भी शचावाइ डिया, कि लिए आज़े लोगों को जावरू करते हैं। भाई पंप्लेट के तुरू भाई हमारी एक मलेरे डिपार्टमेंट की तरफ से एक वोटो हायर किया हुआ है जो लोगों को जवरू करता है कि पानी को खट्टा ना होना किया सावा अफ़ने पानी को पर दिये है। पशंतलाल मलेरे इंस्प्रक्टर वाड नमर 79 नेस बधनगीर अपने 79 वाड में हर एक ब्लोग में हर एक घर में होगिंग करा रहे हैं और हमारे यहां 57 केस आचुके हैं देंगू के हमने पूरे सीजन में 135 नोटिस काटे हैं 90 चलानकी हैं और 175 जेट काटे हैं हम परियास कर रहे हैं कि किसी को हमारे यहां किसी को देंगू नहों हमेसा यहीं परियास रहेगा आगे परियास रहा है मैं नीलम सिंग तुष बहार निवासी जैसे कि आप सभी लोग जानते हैं आज केल बेंगू का प्रकोप को जादे बढ़ रहा है दिल्नी में रोज नहीं नहीं के केस आ रहे हैं उसमें हमारे छेतर के जो निगम पार्षद जी हैं दिनेश कुमार जी उन्होंने आज हमारे एरिया में फॉगिंग करवाई है ताकि यहां पे लोग सुरक्षीत रह सके हमारे यहां रेंगू मुलेरे बहुत हो राखा था तो यहां के निगम पार्षद जो इनेश कुमार जी हैं उन्होंने सब्सक्राबर जवाई पर फिर्काव करवाया है